हाई गाईज, वेलकम दो दा चैनल कॉंसेट फिलाइटी हम क्लास 11 बायो को पढ़ रहे हैं तो सेल चेप्टर पढ़ रहे हैं तो उसी के कंटिनियोशन में एक वीडियो है अल्ड़ी मैंने कुछ वीडियो बना दिये हैं तो अगर आपने वो नहीं देखे तो आप वो देखिए क्योंकि एक वीडियो की सीरीज है और आपको कंटिनियोशन में तभी समाज में आगा जब आपने स्टार्टिंग से देखे हैं वीडियोश ठीक है चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते है अब पहली बाद आती है कि सबसे स्मालेस सेल कौन सा है ठीक है इस दुनिया में सबसे स्मालेस सेल कौन सा है सबसे स्मालेस सेल जो है इस दुनिया में वो है Mycoplasmas अब Mycoplasma है क्या Mycoplasma is a kind of a bacteria ये एक तरह का kind of bacteria ही है अब difference क्या है इसमें और अगर हम bacteria की बात करें तो ये देखो ये mycoplasma है ये इस तरह की mycoplasma है ये मेजरी हुई है mycoplasma की जो difference है बैक्टिरिया में और माइको प्लाजमा में वह यह है बैक्टिरिया में होती है सेल वॉल माइको प्लाजमा में सेल वॉल नहीं होती है माइको प्लाजमा में सेल वॉल नहीं होती है तो यह सबस्वारा डिफरेंस है यह देखिए आप ठीक है यह रहा बैक्टिरिया का इंफेक्शन होता है तो आप दवाई खाते हो उन दवाईयों का नाम होता है एंटिवाइटिक्स एंटिवाइटिक्स ये एंटिवाइटिक्स मालों में क्या करती है बैक्टिरिया के अराउंड सेल वॉल होती है तो ये सेल वॉल पर अटाक करती है cell wall पे attack करती है तो यह जो medicines होती है जो हम bacteria को मारने के लिए खाते हैं यह bacteria की cell wall पे attack करती है but mycoplasma में cell wall है ही नहीं तो जब cell wall नहीं है तो mycoplasma में antibiotics काम नहीं करेंगे तो यह बहुत बड़ा difference है antibiotics bacteria के लिए काम करते हैं बट माइको प्लाजमा में काम नहीं करेंगे क्योंकि माइको प्लाजमा के अराउंड सेल वॉल नहीं है ठीक है तो यह इंपॉर्डन चीज़ याद खिएगा अब हम बात करते हैं कि दुनिया में सबसे बड़ा सेल कौन सा है सबसे बड़ा सेल है ओस्ट्रिच का सबसे बड़ा सेल कौन सा है human body में सबसे बड़ा सेल है जो हमारे brain में होता है ठीक है जिससे nerves बनती है ठीक है इसको बोलते है neuron जो आपने brain का chapter पढ़ा होगा या जो nervous system जब पढ़ते हो तो हम बात करते हैं neuron की तो हमारा brain neuron से बना हुआ है तो ये जो neuron है सबसे लंभा सेल है तो गर question उस तरह काता है कि human body में सबसे लंबा सेल कॉन सा है तो आपका answer होगाए neuron ये देख सकते हैं आप ये neuron है धिस इस a neuron ठीक है तो ये neuron है आगे बढ़ते है अब अब अगर बात करते हैं smallest cell की Human body में smallest cell कौन सा है Human body में smallest cell है sperm ये देखो ये ऐसे होता है Human body में smallest cell है sperm एक चीज़ जियान रखना दुनिया में सबसे smallest cell कौन सा है ये जो हम आप देखा है Mycoplasma दुनिया में लेकिन जब हम बात करेंगे human body की तो human body में smallest cell है sperm इसी तरीके से दुनिया में सबसे बड़ा सेल कौन सा है ओस्ट्रिच का जो भी हम देख के आए है लेकिन अगर हम बात करें human body की तो human body में सबसे largest cell कौन सा है वो है ovum यानि की egg egg cell egg cell किसमे होता है female में sperm cell किसमे होता है male में ठीक है तो ऐसे आप या सकते हो human body में smallest cell है sperm human body में सबसे बड़ा cell है वो है egg cell इसको ovum भी बोलते है ठीक है female में होता है तो आप यह देख सकते हो कि comparison देख जाएगा कि sperm कितने छोटे होते है in comparison दुआ egg cell यह एगा है यह egg cell है female का egg cell और आप देख सकते हो इसके आज पास बहुत सारे sperms है तो comparison लगेगा कि egg cell कितना बड़ा है और sperm cell कितना छोटा है ठीक है image में देख सकते हो आप आगे बढ़ते हैं अब हम पढ़ेंगे prokaryotes के बारे में वैसे आलड़ी मैंने उसके पर एक वीडियो बनाया हुआ detail में prokaryotes versus eukaryotes तो अगर आपने नहीं देखा तो आप वो देखिए ठीक है उससे आपको और ज़दा clarity होगी तो prokaryotes कौन से होते हैं prokaryotes होते हैं जो single cell होते हैं जो unicellular होते हैं ठीक है prokaryotes वो होते हैं जो unicellular होते हैं single cell से बने होते हैं ठीक है इस example क्या है बेक्टीरिया, बेक्टीरिया बहुत एक common example है, ठीक है, फिर है blue green algae, अब blue green algae क्या है, it is a kind of bacteria, ये भी एक तरह का bacteria है, ठीक है, ये देखो आप, ये आपने देखा है, ये पानी में काई जम जाती है, हम जिसको बोलते हैं, काई जमती है, ये पानी देख तो हरा हरा सा हो गया है तो ये हरा हरा सा जो हुआ है ना, पानी ये blue green algae की वज़े से हुआ है, normal term sum इसको काई बोलते हैं, कि पानी में काई जम गई है, तो ये एक तरीका bacteria ही है, ठीक है, तो ये भी एक prokaryotic cell है, ठीक है, फिर example है, prokaryotic का mycoplasma, जो भी मैं आपको पीछे दिखा कर आया हूँ, हमने आपको infuse मत करिएगा, PPLO और mycoplasma एक ही चीज़ है, again it is a kind of a bacteria only, नाम mycoplasma का PPLO दिया है, बट दोनों ही एक ही चीज़ को refer करते हैं, ठीक है, उसका full form है, pleuro pneumonia like organism, समझ गए, अब बात करते हैं कि जो bacteria होता है, उसकी shape कितनी तरह की होती है, mainly, चार तरह की basic shape है, bacteria की, कौन कौन सी है, पहली है bacillus, तो bacillus आप दिखोगे rod की तरह है, एक सरेया होता है, और suriya rod की तरह है, ठीक है, second shape है, कौकी, ठीक है, कौका स्ही भी बोलते है, तो यह होती है, spherical, ठीक है, एक round type की square होता है, स्फेर, स्फेरिकल होती है, ठीक है, तो यह इस तरह समझ लो, स्फेर टाइप की, गोल टाइप की, ठीक है, फिर है, कॉमा शेप, इसको बोलते हैं, विब्रियो, ठीक है, विब्रियो, यह देख सकते हो, आप कॉमा होता है न, ऐसा हम कॉमा लगाते हैं, ऐसी दो लगाते हैं, तो देखो यह comma type की shape है उस् feelings प्री एक होता है spiral बोल देते हैं यह अपनी होकर आते हो spiral binding करवाते हो आप pages लेके spiral binding कराते हो तो वह shape देखी हो spiral जो होता है binding होती है तो वैसी समल दोआ तो चार basic shape है bacteria की, baiselae, całk alky fabric और spirul यह आपको पता होना चाहिए ठीक है अब हम बात करते हैं थोड़ा सा यह बहुत इंबोरेंग ए पड़ा होına है कि यह अब इसके साथ साथ एक चीज़ और Normal पड़ा हुआ है इक है है यह तो हो गया जो बीच पड़ा हुआ है यह अब यह क्या है यह बीक्विड प्लीव-blu-blu-blu structure होता है ठीक है जो भी होता है nucleus के वहार पूरा उसको हम cytoplasm बोलते हैं तो cytoplasm में भी एक DNA पढ़ाता है एक तो DNA देखो यह राज जो main बीच में पढ़ा हुआ है ठीक है ना circular DNA इसको nucleoid भी बोलते हैं bacteria के case में एक DNA इसका cytoplasm में पढ़ा होता है इसको हम बोलते है plasmid ठीक है तो यह extra DNA एक तरीके से plasmid क्या है एक extra DNA और यह कहां पर है यह होता है आपका cytoplasm में अब यह क्यूं है इसका अगर हम बात करेंगे plasmid वाला जो extra DNA यह क्यूं है देखो एक सबसे बड़ा जो benefit है जो plasmid bacteria को देता है वो यह देता है कि यह bacteria को resistant बना देता है resistant किसके खिलाफ बना देता है Antibiotics के खिलाफ Antibiotics क्या होते हैं Antibiotics bacteria को मारते हैं हम दवाई खाते हैं Antibiotics वो bacteria को मारने के लिए खाते हैं तो bacteria के लिए नुकसान दाएगा तो बैक्टीरिया का करता है बैक्टीरिया भी फाइडबेक करेगा तो उस टाइम पे ये बहुत काम आता है बैक्टीरिया के ये बैक्टीरिया का दोस्त है ये help करता है बैक्टीरिया की कैसे help करता है वो जो एंटीबाइटिक हमने खाई है बैक्टीरिया को मारने के लिए ये plasmid लड़ता है उन एंटिबाइटिक्स से एक तरीके से bacteria को बचाता है एंटिबाइटिक्स से ठीक है तो bacteria पर एंटिबाइटिक्स असर नहीं करती अगर plasmid successful हो जाए तो ठीक है तो यह देखो it makes resistant to antibiotics plasmid जो है DNA इसका main अगर आप देखोगे काम है वो यह है कि जो bacteria है उस पर antibiotics असर ना करें तो यह resistant बनाता है bacteria के cell को antibiotics के लिए ठीक है तो यह चीज़ आपको ध्यान रहनी ज़रूरी है बाकी एक चीज़ बताओं एक ऐसा common feature है जो eukaryoids में भी होता है और जो prokaryoids में भी है eukaryoids क्या होते है humans plants animals हम सब क्या है eukaryoids है prokaryoids क्या है हमने मैंने भी आपको बता दिया तो आप मुझे बताओ एक ऐसा structure जो prokaryoids में भी है और जो eukaryoids में भी है ठीक है और उसका एक हिंड देता हूँ मैं आपको उसकी membrane नहीं होती membrane नहीं होती eukaryoids में भी होता है prokaryoids में होता है तो मुझे comment section बताओ उस structure का नाम क्या है ठीक है तो वाइस यह ताप वीडियो जल्दी एक नए वीडियो बसाता हूँगा अगर वीडियो में रच्छ रखते हैं तो kindly इसको सबसात शेयर जरू परियेगा have a nice day bye bye take care